Welcome to RJ vastu. आप सभी को मेरा नमस्कार। डायरेक्शन सीरीज में आज हम South east डायरेक्शन के बारे में पूरे जानकारी लेंगे। Vastu में ईस्ट एंड साउथ डायरेक्शन के एग्जैक्ट बीच में South east डायरेक्शन होती है, जिसे हम अग्निकोण भी कहते हैं। कंपास से अगर चेक करें तो 90 डिग्री पे ईस्ट डायरेक्शन होती है, 180 डिग्री पे साउथ डायरेक्शन होती है और इन दोनों के एग्जैक्ट बीच में 135 डिग्री पे South east डायरेक्शन होती है। फिर से मैं बता दूं, Vastu में हर एक डायरेक्शन 22.5 डिग्री की होती है और ये डायरेक्शन हमें सेंटर से देखनी होती है। South east की अगर हम बात करें तो ये फायर एलिमेंट की या अग्नि तत्व की दिशा है। इस दिशा के बारे में बहुत बड़ी गलतफहमी है। बहुत सारे कंसल्टेंट्स South east डायरेक्शन में अगर कोई भी Vastu dosh हो तो वहां पे रेड बल्ब लगाने की सलाह देते हैं और कई लोग South east डायरेक्शन अग्नि तत्व की दिशा है और अग्नि का कलर रेड होता है, इसीलिए खुद से ही यहाँ पे रेड कलर की बल्ब लगा देते हैं। लेकिन बहुत सारे केसेस में लोग बिना सोचे समझे South east डायरेक्शन में रेड बल्ब लगा देते हैं, जिससे उनके घर में एक्सीडेंट्स होते हैं, चोरी चकारी होती है। उन्हें ये पता नहीं होता है कि South east डायरेक्शन में रेड बल्ब लगाने से पहले ये दिशा बैलेंस है या नहीं, ये हमें चेक करना होता है। South east डायरेक्शन अगर घर में बड़ी हुई हो और अगर आप यहाँ पर रेड कलर का बल्ब लगाते हैं तो वहां की फायर बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और आपको एक्सीडेंट्स देती है। इसीलिए बिना सोचे समझे यहाँ पे रेड कलर की बल्ब नहीं लगानी चाहिए। South east डायरेक्शन में अगर कोई भी प्रॉब्लम है या Vastu dosh है तो उनके सही उपाय या Remedies आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ, इसीलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। South east डायरेक्शन कैश की, लिक्विडिटी की डायरेक्शन है। यहां से फायर स्टार्ट होती है। South east की डायरेक्शन इनिशिएशन को भी दिखाती है। दिए की लो जहां से स्टार्ट होती है वो फायर South east की फायर होती है। किसी भी काम को स्टार्ट करने की ऊर्जा हमें South east की फायर देती है। South east डायरेक्शन में अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो हम कोई भी काम स्टार्ट नहीं कर पाते हैं। इस दिशा में प्रॉब्लम होने से कैश फ्लो, लिक्विडिटी खराब होती है, पैसा नहीं बचता है, पेमेंट ब्लॉक होता है और पैसा डूबने की भी संभावना होती है।
South east direction Venus की या शुक्र की डायरेक्शन है। वीनस मतलब लग्जरी, और हमें लग्जरी तभी मिलती है जब हमारे पास पैसा होता है, और ये पैसा हमें South east डायरेक्शन देती है। इसीलिए South east डायरेक्शन सही होना, Vastu dosh फ्री होना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब जानते हैं South east डायरेक्शन में क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, और अगर यहाँ पर Vastu dosh है तो उनके क्या उपाय या Remedies होनी चाहिए। सबसे पहले टॉयलेट की बात करते हैं। South east डायरेक्शन में टॉयलेट कभी भी नहीं होना चाहिए। यहाँ पर टॉयलेट होने से कैश फ्लो, लिक्विडिटी खराब होती है, पैसा नहीं बचता है, पेमेंट हंड्रेड परसेंट डूबता है। हम किसी को पैसा देते हैं और वो पैसा हमें वापस नहीं मिलता है। हमारी लाइफ में जो स्पार्क होता है वही खत्म हो जाता है। काम करने की जो प्रेरणा होती है, जो पुश हमें चाहिए होता है काम करने के लिए, वो ही खत्म हो जाता है। इसीलिए South east डायरेक्शन में हमें टॉयलेट को अवॉइड करना होता है। लेकिन अगर South east डायरेक्शन में टॉयलेट बन गई है तो क्या करना होगा? South east डायरेक्शन में अगर टॉयलेट है तो टॉयलेट सीट की तीनों या चारों तरफ रेड कलर की फोर इंच की टेप या कॉपर की स्ट्रिप लगानी होगी, जिससे टॉयलेट के निगेटिव इफेक्ट्स खत्म हो जाएंगे। South east डायरेक्शन में वॉशिंग मशीन भी नहीं होनी चाहिए। अगर यहाँ पर वॉशिंग मशीन है तो वॉशिंग मशीन के नीचे रेड कलर की मैट डाल दीजिए, जिससे वॉशिंग मशीन की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। South east डायरेक्शन में मंदिर भी नहीं होना चाहिए। South east डायरेक्शन में मंदिर बहुत बड़ा Vastu dosh क्रिएट करता है। यहाँ पर हम देवी माँ की, जैसे दुर्गा माँ की पूजा कर सकते हैं, लेकिन मंदिर को हमें अवॉइड ही करना होता है। अंडरग्राउंड वाटर टैंक्स या मिरर्स को भी हमें यहाँ पर अवॉइड करना होता है, क्योंकि underground water tanks and mirrors जो होते हैं वो वाटर एलिमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं। South east direction fire element की डायरेक्शन है और हमें पता ही है वाटर एंड फायर एलिमेंट्स एक दूसरे के एंटी हैं, इसीलिए हमें यहाँ पर underground water tank and mirrors को अवॉइड करना है। एंटी कलर्स की अगर हम बात करें तो south east direction fire element की डायरेक्शन है और फायर एलिमेंट्स के कलर्स है रेड या रेड फैमिली के कलर्स, जैसे orange, pink, magenta, maroon etcetera. तो ये सब कलर्स यहाँ पर चल जाते हैं। इसके साथ साथ South east डायरेक्शन को बैलेंस करने के लिए हम ग्रीन, ब्राउन, येलो या गोल्डन कलर्स यहाँ पर यूज कर सकते हैं। South east direction fire element की डायरेक्शन है और फायर एलिमेंट के एंटी एलिमेंट्स होते हैं water element and space element. इसीलिए South east डायरेक्शन में किसी भी फॉर्म में ब्लू, ब्लैक, ग्रे या व्हाइट कलर्स नहीं होने चाहिए। किचन की अगर हम बात करें तो South east डायरेक्शन में किचन बहुत अच्छी होती है।
South east direction is the best ideal direction for kitchen. चाहे एंशिएंट Vastu कंसल्टेंट्स हो या मॉडर्न Vastu कंसल्टेंट्स, किचन प्लेसमेंट की जब भी बात आती है तो South east डायरेक्शन या अग्निकोण को ही फर्स्ट प्रेफरेंस दिया जाता है। South east डायरेक्शन फायर की डायरेक्शन है और किचन जो होती है वो फायर को रिप्रेजेंट करती है। इसीलिए South east डायरेक्शन में किचन आ जाए, यानी फायर के डायरेक्शन में फायर की एक्टिविटी आ जाए तो हमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। लेकिन बहुत सारे केसेस में South east डायरेक्शन में किचन बनवाने के बाद भी एक छोटी सी गलती की वजह से लोगों को अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं, बल्कि नुकसान होता है। इसकी वजह मैं बताती हूँ। इसका रीजन है ब्लैक कलर की किचन प्लेटफॉर्म। ब्लैक कलर जो होता है वो वाटर एलिमेंट को रिप्रेजेंट करता है। यहाँ पर ब्लैक कलर की किचन प्लेटफॉर्म बनवाने से फायर में वाटर आ जाता है और वाटर एंड फायर एक दूसरे के एंटी है। इसीलिए South east डायरेक्शन में अगर ब्लैक कलर की किचन प्लेटफॉर्म आ जाए तो South east डायरेक्शन में किचन बनवाने के बाद भी, यानी फायर के डायरेक्शन में फायर की एक्टिविटी आ जाने के बाद भी हमें अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं। इसीलिए हमें South east डायरेक्शन में ब्लैक कलर की किचन प्लेटफॉर्म अवॉइड करनी होती है। आप यहाँ पर ग्रीन, ब्राउन, रेड या ऑफ वाइट कलर की किचन प्लेटफॉर्म बनवा सकते हैं। बेडरूम की अगर हम बात करें तो South east की बेडरूम अच्छी होती है और इसके कुछ नुकसान भी होते हैं। South east की बेडरूम बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। यहाँ पर बेडरूम होने से जिंदगी में पैसा हमेशा बना रहता है, इंसान हमेशा एग्रेसिव रहता है, उसकी फायर अच्छी होती है और वो हमेशा भागता दौड़ता रहता है और उसकी लाइफ अच्छी रहती है। लेकिन बहुत बार यहाँ पर सोने से कपल की आपस में बनती नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सोने से आपस में बहुत ज्यादा फायर भर जाने की वजह से दोनों एग्रेशन में रहते हैं, तनाव में रहते हैं और उनकी आपस में बनती नहीं है। अगर ऐसा हो रहा है तो इसकी बहुत ही सिंपल रेमेडी है। आपको South east की बेड के ऊपर येलो कलर की बेडशीट बिछानी होती है, जिससे ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो ये हो गई South east डायरेक्शन की पूरी जानकारी, South east डायरेक्शन की Complete analysis. अपने Vastu में South east डायरेक्शन को चेक कीजिए, अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो उसे सही कीजिए और अपने लाइफ में कैश फ्लो को सही कीजिए, खूब लग्जरी पाए और खुश रहे। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट में जरूर लिखिए, मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और साथ में बेल आइकॉन प्रेस करना भी ना भूलें, जिससे मेरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहेगी और आपके काम आने वाले इंपॉर्टेंट कंटेंट्स आपसे मिस नहीं होंगे। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Stay happy and healthy. Thank you.